हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ को president of Russia Vladimir Putin दो दिनों के ऑफिशियल विजिट पे China जाते हैं, जहां पे प्रेसिडेंट Putin का इस विजिट को ना कि सिर्फ यूएस या यूरोपियन कंट्रीज बल्कि भारत भी इसे काफी क्लोज तरीके से मॉनिटर करता है। हालांकि मैंने इस टॉपिक के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है जो कि आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। इस वीडियो में हम फोकस करने वाले हैं कि आखिर में प्रेसिडेंट Putin का China विजिट को लेके इंडिया कंसर्न क्यों है। इस वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। geopolitics जितना कॉम्प्लिकेटेड होता है उतना ही इंटरेस्टिंग होता है। जैसा कि हम सभी को पता है कि भारत के रशिया के साथ संबंध अच्छे हैं, लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो बीते पाँच छह सालों में रशिया और China के बीच में भी संबंध काफी अच्छे हुए हैं। या खास करके हम कह लें कि जब से व्लादिमीर Putin और प्रेसिडेंट Xi Jinping अपने अपने देश को संभाले हैं तब से दोनों देश काफी क्लोज आए हैं। और उसके पीछे का एक जो सबसे बड़ा वजह है वो ये है कि अननेसेसरी यूएस के द्वारा और साथ में वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा रशिया और China को पुश करना। क्योंकि हम जियोपॉलिटिकल न्यूज को समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, इसलिए बेहद जरूरी होता है कि हम न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से geopolitics को समझें और एनालाइज करें। अगर आप चाइनीज मीडिया को पढ़ेंगे तो ऐसा लगेगा कि यूएस China को अननेसेसरी पुश करता है, और वहीं अगर आप यूएस मीडिया को पढ़ेंगे तो ऐसा दिखाया जाएगा जैसे कि चाइनीज गवर्नमेंट यूएस के इंटरनल पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करते हैं। इस बीच एग्जैक्टली ये कह पाना बेहद मुश्किल है कि कौन कितना बुरा है। वहीं अगर हम प्रेसिडेंट Putin का China विजिट को देखते हैं तो हमें एक चीज समझ में आता है, वो ये है कि भारत का डिफेंस ऑलमोस्ट 60 से लेकर 70% रशिया के ऊपर डिपेंडेंट है। उसके बाद कुछ एक स्पेसिफिक सेक्टर में हमारा जो डिपेंडेंसी रशिया के ऊपर में है वो लगभग 80 से लेके 85% तक हम डिपेंडेंट हैं रशियन वेपन्स के ऊपर। वहीं अगर बात किया जाए तो बीते 10 सालों में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये रियलाइज हुआ है कि भले हमारे संबंध रशिया के साथ अच्छे हों, लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता है कि हम रशिया के ऊपर ओवर डिपेंडेंट हो जाएं। नतीजतन ये होता है कि भारत अपने डिफेंस को अलग-अलग देशों से परचेस कर रहा। कहने का मतलब है जहां पे यूएस, फ्रांस, इसराइल से हम बढ़ चढ़कर वेपन्स खरीद रहे हैं। उसके बाद हम ये भी कोशिश कर रहे हैं कि हम वेपन्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को भारत में इन्वाइट करें और उनके साथ कोलैबोरेटेड तरीके से हम काम करें, जिसके कारण क्या हुआ कि इंडियन कंपनीज को भी फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस मिलेगा, साथ में हमारा जो डिफेंस के ऊपर डिपेंडेंसी रहेगा वो खुद के ऊपर रहेगा। रशिया को आज यूक्रेन के वॉर में इसलिए एडवांटेज मिला है क्योंकि रशिया बहुत हद तक वेपन्स को अपने देश में ही बनाता है, और वहीं अगर बात किया जाए यूक्रेन का तो ये हाईली डिपेंडेंट है यूएस और यूरोपियन कंट्रीज के ऊपर। बीते कुछ सालों में जिस तरीके से China और भारत के बीच में रिलेशन खराब हुए हैं तो ये भी एग्जैक्टली कह पाना मुश्किल है कि अगर कल को China और भारत के फोर्सेस आपस में लड़ते हैं और एक वॉर लाइक सिचुएशन हो जाता है तो उस वक्त रशिया का स्टैंड क्या रहेगा। अगर किसी भी तरीके से रशिया सिर्फ दो तीन रोज के लिए ही वेपन्स ना भेजे या डिले कर दे किसी भी कारण से, तो चांसेस काफी बढ़ जाते हैं कि इंडियन फोर्सेस बैकफुट पे आ जाए, जो कि एक बहुत ही प्रैक्टिकल थिंकिंग है। वहीं पे अगर बात किया जाए व्लादिमीर Putin और Xi Jinping का, तो इन दोनों को समझ में आ गया है कि अगर किसी भी तरीके से रशिया और China अपने रिलेशन को अच्छे नहीं करेंगे तो इन दोनों देशों के लिए काफी मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि बहुत हद तक यूएस और यूरोपियन कंट्रीज इन दोनों देशों को पुश करते रहते हैं। वहीं पे अगर बात किया जाए तो भले China और रशिया के बारे में यूएस मीडिया में या यूरोपियन मीडियाज में एक नेगेटिव तरीके से इनको दिखाया जाता है, लेकिन ये भी एक हकीकत है कि रशिया और China के ऊपर यूरोपियन कंट्रीज और यूएस, कनाडा ये सब हाईली डिपेंडेंट है। जब हम इन सब न्यूज को पढ़े तो कहीं ना कहीं हम बैक ऑफ द माइंड में अपने देश भारत को भी लेके चलें और हम ये भी देखें कि हमारा देश कितना एक्सपोर्ट करता है और कितने देश हमारे ऊपर डायरेक्टली डिपेंडेंट हैं। जब तक कि अधिक से अधिक देश भारत के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहेंगे तब तक हमारा जो अप्रोच रहेगा वो बहुत हद तक डिफेंसिव रहेगा। वहीं पे अगर बात किया जाए Putin के बारे में तो ये बहुत बार प्रेसिडेंट Xi Jinping को my dear friend करके ये बुलाए हैं, तो ये भी बताता है कि जब से Putin और Xi Jinping अपने अपने देश को संभाले हैं तब से ये लोग काफी क्लोज आए हैं। वहीं पे अगर मैं बात करूं थोड़ा सा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव का, तो जब रशिया यूएसएसआर हुआ करता था तब तक China और यूएसएसआर के बीच में संबंध अच्छे नहीं थे। तो कहने का मतलब है कि geopolitics में रिश्ते बनते रहते हैं और बिगड़ते रहते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि रशिया और China के बीच में 1949 से ही डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद इन दोनों देशों के बीच में संबंध अच्छे होते हैं जब यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हो जाता है। इसी महीने के 5 और 6 तारीख को प्रेसिडेंट Xi Jinping फ्रांस, सर्बिया और हंगरी जाते हैं, जहां पे वहां के हेड ऑफ द स्टेट से मिलते हैं और अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत बहुत सारे इन्वेस्टमेंट करके आते हैं। वहीं पे अगर बात किया जाए स्पेसिफिकली russia, china और यूक्रेन वॉर का, तो जिस तरीके से यूएस और यूरोपियन कंट्रीज यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं अपने हिसाब से या बहुत हद तक इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं और अपने सपोर्ट को जस्टिफाई कर रहे हैं, वहीं पे China के ऊपर यह एलिगेशन लगाया जा रहा है कि ये रशिया को सपोर्ट कर रहे हैं। हालांकि इस चीज के बारे में अब तक China कभी भी एक्सेप्ट नहीं किया है कि वो किसी भी तरीके से रशिया को सपोर्ट कर रहा है रशिया यूक्रेन वॉर में। लेकिन वहीं अगर बात किया जाए यूएस का, तो ये समय दर समय ये कहते हुए आए हैं कि रशिया को इनडेफिनिट तरीके से सपोर्ट किया जा रहा है China के द्वारा। और अगर थोड़ा सा हम रशिया और China के रिलेशन को समझना चाहें, जब से व्लादिमीर Putin रशिया के प्रेसिडेंट बने हैं तब से वो 19 बार China जा चुके हैं और व्लादिमीर Putin और Xi Jinping के बीच में लगभग 40 बार से भी अधिक मीटिंग्स हो गए हैं। तो कहने का मतलब है कि जितने लोगों को लगता है कि रशिया हमारा ऑल वेदर फ्रेंड है, तो एक बार आप ये भी देखिए कि रशिया या व्लादिमीर Putin भारत के अलावा और भी किन किन देशों से मिल रहे हैं और कितनी बार मिल रहे हैं। तो इन सबसे हमें एक बहुत ही ग्राउंड रियलिटी मालूम पड़ेगा और हम अपने पोजीशन को बहुत ही अच्छे तरीके से एनालाइज कर पाएंगे। साथ में मैं बताता चलूं कि रशिया में प्रेसिडेंट का एक टर्म 6 साल का होता है और वहीं पे China का 5 साल का होता है। क्योंकि बीते कुछ सालों में प्रेसिडेंट Xi और व्लादिमीर Putin काफी क्लोज आए हैं, इसलिए मल्टीपल टाइम्स ऐसा देखा गया है कि यूएस और यूरोपियन कंट्रीज चाइना को डायरेक्टली ये बोल रहे हैं कि आप व्लादिमीर Putin से बात करें और रशिया और यूक्रेन के बीच में जो वॉर चल रहा उसे आप रोकने के लिए नेगोशिएट करें। व्लादिमीर Putin उस मोमेंट पे वॉर को रोकना चाहेंगे जिस मोमेंट पे रशिया कंप्लीट तरीके से यूक्रेन को डोमिनेट कर लेगा, और जब यूक्रेन अपने आप को सरेंडर करेगा तो व्लादिमीर Putin ये कोशिश करेंगे कि यूक्रेन उनके शर्तों पे सरेंडर करे। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि मोर और लेस जब तक भारत बढ़ चढ़कर अपने देश में मैन्युफैक्चरिंग को शुरू नहीं करेगा और जब तक हम एक्सपोर्ट ओरिएंटेड देश नहीं बनेंगे तब तक शायद जो हमारा बिहेवियर रहेगा वो बहुत हद तक डिफेंसिव रहेगा और हमें जियोपॉलिटिकल इवेंट्स को काफी क्लोज तरीके से मॉनिटर करते रहना चाहिए ताकि हमें ग्राउंड रियलिटी के बारे में मालूम रहे। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.